सफलता को प्राप्त करने को लेकर इंसान को बहुत बार गिरना पड़ता है और गिरने के बाद खुद को संभालने के लिए बहुत कम लोग होते हैं। हालांकि परिवार का अगर सपोर्ट मिलता है तो कुछ लोग आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन दृढ़ निश्चय जीवन में अगर कोई शख्स करता है तो उसकी कामयाबी हमेशा कदम चूमती है। एक ऐसा ही एक ऐसी ही कहानी सोनीपत के बेटे ने लिखी है। यूपीएससी का रिजल्ट आया है और सोनीपत के ग्रामीण क्षेत्र से निकलकर शहर में पहुंचकर उन्होंने एक ऐसा परचम गाड़ा कि आज बधाइयों के ताते लग रहे हैं, लोग जो हैं मिठाइयां बांट रहे हैं, बात कर रहे हैं अभिमन्यु की। सोनीपत के गांव माहरा के रहने वाले और हाल में सोनीपत के सेक्टर तेईस के रहने वाले अभिमन्यु के परिवार में खुशी की लहर है। आप तस्वीरें देख सकते हैं कि यहां पर मिठाइयां खाने का एक पूरा दौर जारी है, क्योंकि ये दौर इसलिए भी जारी है क्योंकि आज अभिमन्यु के परिवार में एक दीपावली जैसा माहौल है, क्योंकि बेटे ने जिस प्रकार से आज यूपीएससी क्लियर किया है, यूपीएससी में हालांकि पिछली बार भी रैंक जो है वो सत्रहवां एक रिजर्व कैटेगरी में आया था, लेकिन आज की खुशी अपने आप में काफी बेहतरीन और डबल हो जाती है, क्योंकि आज जिस प्रकार से अभिमन्यु ने कारनामा कर दिखाया है, एक गांव का, गोहांड का और शहर का नाम रोशन किया है, वो वाकई तारीफ तारीफ काबिल है। बातचीत करने के लिए अभिमन्यु हमारे साथ है हमारे साथ है। अभिमन्यु जी, किस प्रकार से आ, कितना रैंक आपका आया है और कितनी मेहनत आपने की है, क्या कहेंगे?
जी अ, मेरा इसमें इस बार साठवां रैंक आया ऑल इंडिया। और मेहनत की मैं कहूँगा कि काफ़ी वर्षों से मैं प्रयास कर रहा था, तो सब मिला के तो काफ़ी मेहनत हो गई इतने सालों में।
अच्छा, पिछली बार भी रिजर्व रैंक में आपका आया था, कितना आया था?
अ, जी अ, पिछली बार मेरा रिजर्व लिस्ट में सत्रहवां रैंक था, जिससे मुझे अ, दिल्ली में बतौर एस डी एम के तौर पर कार्य करने का मौका मिल रहा है।
अच्छा, जो लोग यूपीएससी की तैयारी करते हैं उन युवाओं के लिए क्या संदेश देना चाहेंगे, खासतौर पर जब अंतिम स्टेज पर होते हैं, आखिरी चांस होता है, और ऐसे लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे कि हार नहीं माननी चाहिए, क्योंकि आपका भी लास्ट चांस था?
जी, मैं अ, एक चीज़ जो मेरे लिए ठीक रही कि मैं कभी भी, जैसे पिछले सात साल से आठ साल से मैं एक सर्विस में था, अब इस बार पिछले साल मैं एग्ज़ाम उत्तीर्ण भी किया मैंने, तो मैं अब भी बतौर एस डी एम के तौर पर ट्रेनिंग कर रहा था। तो एक अ, डर कम था, मतलब अगर असफलता के बाद मेरे को अ- अगले दिन ये नहीं सोचना था कि मेरे को क्या करना है, तो ये एक मुझे लगता है एक मेंटल आपको फ्रीडम चाहिए। तो इसलिए जब आखिरी प्रयास होता है और तो तब आपका ये जो डर है वो और बढ़ जाता है, क्योंकि अगर आप सफल नहीं होते फिर आपके पास कुछ नहीं होता पीछे करने के लिए। तो हमेशा प्रयास ये करना चाहिए कि साथ के साथ तीन चार प्रयास के बाद कम से कम आप हमेशा ये सोचें कि कोई बैकअप इसमें ले लें, ताकि आप जब अपने अगले प्रयास करें तो आपके म-, मतलब मन में या अ, दिमाग में इस तरह का कोई डर नहीं होना चाहिए कि अगर मैं सफल नहीं हुआ तो मैं क्या करूँगा।
दो हज़ार चौदह में लक्ष्य निर्धारित किया था यूपीएससी में जाना है, और उसके बाद जो है काफ़ी प्रयास किए और प्रयास के बाद आज काफ़ी खुशी है, और कितनी खुशी है ये भी आप बताएं कि आज पूरा परिवार एक साथ है।
मुझे लगता है कि बहुत ही लंबा एक समय इसमें रहा। आ, मैं शुक्रगुजार हूँ ऊपर वाले का कि उसने मुझे इतनी क्षमता दी, इतनी शक्ति दी कि मैं इतने लंबे समय तक इस चीज़ को आ, मतलब इस चीज़ में रह सका और मेरे में इतनी ऊर्जा थी कि मैं काफ़ी वर्षों बाद, मैंने बीच में पाँच साल प्रयास नहीं दिया था, तो मेरे को एक इतनी ऊर्जा दी कि मैं दोबारा इस एग्ज़ाम को आ, आ, मैं प्रयास करूं और मुझे अल्टीमेटली इसमें सफलता भी प्राप्त हुई। ऐसा मैं नहीं कहूँगा मैंने सोचा ही था कि इसमें सफलता मिल जाएगी, पर मुझे एक चीज़ जो मुझे यकीन था कि मेरे को अपना प्रयास अपने आखिरी क्षण तक और जितना मेरे आखिरी कण तक मेरे में ऊर्जा है मैं उसका ज़रूर लगाऊंगा, उसके बाद जो होगा वो ऊपर वाले की मर्जी।
नौकरी के साथ साथ कैसे मैनेज कर पाए ये सब?
देखिए, नौकरी के साथ चीज़ें मुश्किल होती हैं क्योंकि कई बार आपको कई कई दिन बीच में समय ही नहीं मिलता, नौकरी के साथ आपके दायित्व अलग होते हैं, परंतु फिर भी आपको एक समय निर्धारित करना होगा। जैसे आप अगर मान लो आपका नौ या दस बजे ऑफिस शेड्यूल है तो आप प्रयास करें जैसे पाँच छः बजे उठकर आप तीन चार घंटे अगर निकाल सकें, या फिर कई लोग सुबह जैसे पढ़ने में कंफर्टेबल नहीं है तो फिर आप क्या कर सकते हैं, अपना पाँच छः बजे तक जो भी आपका नौकरी का कार्य है उसको समाप्त करके अपना खाना वाना खा के और फिर पाँच से छः घंटे प्रयास करें अपना बारह एक बजे तक ये करना है। लेकिन ये आप में हमेशा याद रखना कि इसमें निरंतरता बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं कि आप एक दिन करें फिर एक महीने बाद उसको करें, तो थोड़ा सा कष्ट होता है, लेकिन अगर आप इस चीज़ को, इस प्रोसेस को एंजॉय कर रहे हैं, मतलब इसमें आप ये मत सोचिए कि मेरे को सफल होने के लिए करना है, बट मेरे को ये करना है, मेरे को अच्छा लग रहा है और ईश्वर सबको मेहनत करने का भी मौका नहीं देता, मैं ये मानता हूँ। तो अगर आपको ईश्वर मौका दे रहा है मेहनत करने का तो आप आप लकी हैं उस तरह से, तो आप इसको इस तरह से लेके चलिए।
एक आखिरी सवाल, आपकी हॉबी क्या क्या है? खासतौर पर ये भी सुनने में आया कि गायकी भी है, एक मोटिवेशनल स्पीकर के तौर पर आप जाने जाते हैं, क्योंकि ये अपने आप में बड़ी बात है कि एक मोटिवेशनल स्पीकर होना इतना आसान नहीं होता।
देखिए, हॉबीज़ की बात करें तो मैं खेलों से काफ़ी जुड़ा रहा हूँ। मैं अभी भी रेगुलर खेलता हूँ काफ़ी सारे खेल जैसे टेबल टेनिस, क्रिकेट, वॉलीबॉल मैं निरंतर खेलता रहा हूँ अपने स्कूल कॉलेज के दिनों पे और इवन नौकरी के दौरान और इवन रेगुलरली अभी भी। उसके अतिरिक्त मेरे को काफ़ी शौक है, मतलब गायकी का भी मैं एक हॉबी के तौर पर परस्यू करता हूँ। और इसके अतिरिक्त जैसे स्पीकिंग की बात है तो क्योंकि मेरा काफ़ी तजुर्बा रहा है मेरी जॉब में, पाँच साल मैंने फील्ड पे काम किया है, नौ ज़िलों में मैंने अपनी सेवाएं दी हैं, तो वहाँ पे बहुत सारे इंटरेक्शंस लोगों के साथ, किसानों के साथ और ग्रामीण लोगों के साथ मेरे रहे हैं, तो अपने आप ही वो एक स्किल निखर जाती है आपकी बोलने की, तो आपको फिर दिक्कत नहीं आती जब आप स्टेज पर आपको कुछ भी लोगों को बोलना है।
बिल्कुल, ये थे हमारे साथ अभिमन्यु और साथ में उनके फादर साहब भी, उनसे बातें करें। कितनी खुशी है बेटे की मेहनत को लेकर, क्या कहेंगे?
बस अंतिम खुशी है तो भगवान ने इससे ज़्यादा खुशी क्या होएगी। और इसमें सभी परिवारों का साथ रहा है,
अच्छा, आप क्या कहेंगे चाचा के तौर पे, भाई भाई के तौर पे?
भाई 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 बड़ा भाई, बहुत खुशी हो रही है भाई।
जी। हम्म हाँ हाँ, आपका कंधा मजबूत हो गया और भी ज्यादा।
कंधा कंधा को बहुत मजबूत हो कर दिया है।
बिल्कुल। चलिए, उनकी माताजी हैं, एक अंतिम सवाल माताजी से भी ले लेते हैं। आ, क्या कहेंगे बेटे की आज खुशी को लेकर? आज बधाइयां बहुत मिल रही होंगी और जमकर लड्डू खा रहे हो।
बहुत खुशी हो रही है भाई, सब बधाइयाँ दे रहे हैं, मैं उनको मुबारकबाद देती हूँ सबको जो हमारे को मुबारकबाद दे रहे हैं उनका धन्यवाद करती हूँ।
अष्टमी के दिन बड़ा खूबसूरत तोहफा मिला है।
हाँ, बड़ी खुशी आई अष्टमी वाले दिन। हाँ, बहुत बढ़िया तोहफा दिया माता रानी ने, हनुमान जी ने बहुत बढ़िया तोहफा दिया।
निश्चित तौर पर परिवार में खुशी की लहर है और ये लहर वाकई जो है अभिमन्यु ने न केवल अपने परिवार में बल्कि पूरे हरियाणा में दौड़ा दी है। और लिहाजा जब एक घर में इस प्रकार से होनहार बेटा पैदा होता है तो निश्चित तौर पर खुशियां चारों तरफ फैल जाती हैं और वही खुशियां एक रोशनी के रूप में चारों तरफ देखने को मिल रही हैं। सोनीपत से इंडिया न्यूज हरियाणा के लिए राम सिंह।
अरे बुआ आ गई, बुआ बुआ।